Hello student student today topic is Vishnu Narayan Bhatkhande का जीवन परिचय। उस पी मैंने उससे रिलेटेड आपको पूरा जीवन परिचय से रिलेटेड आपको पीडीएफ दी है। एक बार फिर मैं सेंड करूँगी इस पीडीएफ को और आपको उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन आएँगे किस तरह से पढ़ने हैं आपको ध्यान से पूरा पीडीएफ में से क्वेश्चन किस तरह से बनेंगे उस चैप्टर में से उससे डिस्कस करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका विष्णु नारायण भातखंडे का जन्म कौन सी ईस्वी में हुआ था? तो उनका जन्म दस अगस्त 1860 ईस्वी में था। विष्णु नारायण भातखंडे का जन्म 10 अगस्त 1860 ईस्वी में। फिर सेकंड क्वेश्चन बन सकता है इसका, पंडित नारायण भातखंडे जी ने क्रमिक पुस्तक मालिका के कितने भागों में लिखा? क्रमिक पुस्तिका मालिका को कितने भागों में लिखा? तो क्या देंगे इसका आंसर? छह भागों में लिखा। संस्कृत भाषा में कौन कौन सी पुस्तक निकली? संस्कृत भाषा में उन्होंने तीन पुस्तक लिखी हैं। सबसे पहले अभिनव राग मंजरी, लक्ष्य संगीत, ताल लक्षणम। तीन पुस्तक लिखी, अभिनव राग मंजरी, लक्ष्य संगीत, ताल लक्षणम। पंडित नारायण भातखंडे जी के गुरु का नाम बताइए। गुरु थे उनके पंडित एकनाथ, उस्ताद अली खां, गुरु राव जी और सेठ बल्लभदास जी। अगर आपसे पूछते सितार किससे सीखा उन्होंने? सितार बजाना सेठ बल्लभदास जी से। पंडित एकनाथ, उस्ताद अली खां, गुरु राव जी और सेठ बल्लभदास जी, ये उनके गुरु थे। उन्होंने एलएलबी कौन से सन में की? बीए और एलएलबी का सन अलग अलग हैं, तो उन्होंने एलएलबी की है 1890 में। एलएलबी की है 1890 में, 1890 में। और अंग्रेजी पुस्तक कौन कौन सी लिखी है उसके नाम पूछें। Comparative study of music system, a short historical survey of North India music, दो पुस्तक लिखी। Comparative study of music system, a short historical survey of North India music, दो पुस्तकें लिखी अंग्रेजी में। पंडित जी की मृत्यु कौन से सन में हुई थी? तो उनकी मृत्यु के बारे में सन आपको ध्यान रहना चाहिए। नाइनटीन नाइनटीन सितंबर 1936 में उनकी मृत्यु हुई। 19 सितंबर 1936 में उनकी मृत्यु हुई। और जन्म स्थान पूछा जाता है, पहले तो सन पूछा गया है आपको ऊपर जो क्वेश्चन में 10 अगस्त 1860, और स्थान पूछा जाएगा तो बालकेश्वर मुंबई में, जन्म स्थान मुंबई में। हिंदी भाषा में कौन कौन सी पुस्तकें लिखी? हिंदी भाषा में पुस्तक लिखी क्रमिक पुस्तिका मालिका, भातखंडे संगीत शास्त्र, लक्षण गीत संग्रह, स्वर मालिका संग्रह और गीतमाला। इससे रिलेटेड ये क्वेश्चन इस तरह से आएंगे, आपको बहुत ध्यान से इस पीडीएफ को पढ़ना है। अभी इससे पहले मैंने आपको नाद का टॉपिक है उससे रिलेटेड मैंने क्वेश्चन बताए थे, उसको भी ध्यान से सुनना है। और ये हुआ आपका ये चैप्टर है विष्णु नारायण भातखंडे जीवन परिचय। Okay student, thank you.